Hello everyone, this is Rupesh Mishra and I welcome you all to your channel that is MathVath. देखिए, जो चैप्टर नंबर थ्री चल रहा था Linear Algebra का, उसकी ये लास्ट वीडियो है और इसमें ये ख़त्म हो जाएगा आपका MCQ पर्पज़ से। और कल आपको जो कोर्स लेना है उस कोर्स की एक डेमो वीडियो आपको यूट्यूब पे प्रोवाइड की जाएगी, है ना। तो उसे ज़रूर आप देखें एंड फ्रेंड्स में शेयर कर देगा। So if they want to join they can join. उसके बाद मैं बताता हूँ कि how you are going to buy the course, ठीक है। तो चलते हैं, इस चैप्टर को ख़त्म करते हैं और एक आपको कल डेमो वीडियो मिलेगा, उससे आप डिसाइड कर लीजिएगा whether you want to you know buy और not. So the point is कि अगर मान लेते हैं कोई लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन है Vector स्पेस यू से वी में, ठीक है, तो यहाँ पे ट्रांसपोज वर्ड यूज़ किया गया है। आप लोगों ने मैट्रिक्स में सीखा हुआ है कि ट्रांसपोज का मतलब क्या होता था। ट्रांसपोज का मतलब सिंपल सा होता था कि रोज़ को कॉलम्स में चेंज कर देते थे, तो ये तो मैट्रिक्स में होता था। यहाँ पे क्या मतलब है इसका, ध्यान से सुनेगा। अगर आपने टी यू से वी डैश में बनाया है और मान लेते हैं एक लीनियर फंक्शनल आपने बनाया है यू डैश से वी डैश में, ठीक है। अगर कोई लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन है यू से वी में, ठीक है, इफ़ इफ़ यहाँ पे लिख देते हैं, if T is from U to V then there exist T dash. T dash वैसे ट्रांसपोज को डैश से रिप्रेजेंट करते हैं, और टी डैश ऐसा एक ट्रांसफॉर्मेशन है जो यू के डुअल स्पेस यानी यू डैश को वी के डुअल स्पेस यानी वी डैश में जाके जोड़ देता है। वी डैश लिखा है ये, ठीक है। अगर ऐसा कुछ होता है तो इसे transpose of a linear transformation बोलते हैं, ठीक है। Where T dash is the transpose of L T, L T linear transformation T, ठीक है, टी का ट्रांसपोज हो गया। चलिए देखते हैं। तो ये टी डैश तो समझ में आया कि transpose of a linear transformation है, तो कैसे ये डिफाइंड कैसे होगा, डिफाइंड एज, डेफिनेशन क्या होगी इसकी, देखिए ध्यान से देखिएगा। अगर हम <clears throat> टी डैश लगाते हैं, ठीक है, और टी डैश के साथ एक फंक्शन भी ले लेते हैं जो लीनियर फंक्शनल है, और उसके बाद इसको एक्स में ऑपरेट करते हैं, तो ये जा कर के सिंपल सा जी बाहर आ जाता है और टी पहले अप्लाई हो जाता है। मतलब लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन पहले आपने लगा लिया, उसके बाद आपने जी अप्लाई कर दिया, तो जा कर के आपका ट्रांसपोज मिल जाएगा आपको, ठीक है। जहाँ पे जी जो है अपना, आपको पता है लीनियर फंक्शनल है, तो वो वी डैश में बिलोंग करेगा, बड़ी सिंपल सी बात है, है ना, क्लियर है बात। और जो एक्स है हमारा वो लेफ्ट वाले Vector स्पेस में बिलोंग करेगा।
ये हमारे पहला इंपॉर्टेंट थ्योरम था, ठीक है। जब इंपॉर्टेंट लिखा जाए तो स्टार लगाने की ज़रूरत नहीं है, वो MCQ में आपके आ सकता है। So those all points which I mark as star will definitely be asked in your examination, not you can say that definitely not, this should be asked, ठीक है। तो ध्यान रखिए। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। देखिए भाई नेक्स्ट पॉइंट जो है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर मान लेते हैं कि दो लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन है, if T one and T two are are two L Ts, two L Ts, ठीक है, दो एल टी हैं जो यू से वी में ही जा रहे हैं, दोनों के दोनों यू से वी में ही जा रहे हैं। टी वन भी वही है और टी टू भी वही है, बस हाँ अलग अलग तरीके से ये एक दूसरे में मैच हो रहे हैं, ठीक है। दो अलग तरीके के एल टी हैं, अलग अलग एलिमेंट को अलग अलग एलिमेंट्स में हो सकता है ऐड कर रहे हैं। तो यहाँ से एक बड़ा ही फिक्स एक रिलेशन मिलता है जो कि इम्पोर्टेंट है कि अगर हम इन दोनों टी को ऐड करें, उसके बाद होल का डैश ले लें, डैश मतलब ट्रांसपोज ले लें, तो एडिशन में कोई दिक्कत नहीं है, आप अलग अलग भी दोनों का ट्रांसपोज कर सकते हैं। जब ये टी की बात हो रही है, एक तरीके का ये मैपिंग है ना, तो ऑटोमेटिक इस प्लेस पे एक्स आ जाएगा, यहाँ पे भी एक्स आ जाएगा, तो ये आपको अंडरस्टूड होना चाहिए, ठीक है। कोई भी फंक्शन है अगर उसके साथ हम एक्स नहीं लिख रहे हैं कि किस पे अप्लाई करना है, तो अंडरस्टूड रहता है कि वहाँ पे कोई ना कोई डोमेन का एलिमेंट होगा जो अप्लाइड, जिस पे अप्लाइड होना है वो, ठीक है। तो ये चीज़ क्लियर होनी चाहिए आपको। अब इसी में जो एक पॉइंट तो ये आप समझ लिए, ठीक है, और पॉइंट है टी वन और टी टू को ऐड करने पे ये मिल रहा है, है ना। वैसे आपको याद अगर हो तो ऐसा मैट्रिक्स में भी करते थे हम लोग, ठीक है। मैट्रिक्स में भी दो मैट्रिक्स के एडिशन का होल ट्रांसपोज निकालते थे तो भी यही बात पड़ती थी। लेकिन जब मल्टीप्लिकेशन करते हैं या दो एलिमेंट का इन्वर्स या डैश निकालते हैं तो देखिए क्या होता है। दूसरा क्या है, अगर बाई चांस मान लेते हैं दोनों ट्रांसपोज ट्रा, जो मैट्रिक्स है, सॉरी लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन है, अगर उनका हम मल्टीप्लिकेशन करने के बाद उसका ट्रांसपोज लें, so you very well know that it will follow the Soxu's property और you can say that reversal law. मतलब पहले बाद वाले में डैश लगेगा इनटू फिर पहले वाले में लगेगा, फिर वो एज इट इज़ एक्स पे अप्लाइड हो जाएगा दोनों का दोनों, ठीक है। तो ये बात क्लियर है, ठीक है। और भी कुछ छोटे छोटे इसमें टर्म्स हैं वो भी दिमाग में रख लेते हैं, ठीक है। देखिए देखिए कुछ अलजेब्रिक रूल्स हैं। अलजेब्रिक रूल्स, क्या रूल्स हैं, वैसे वही है, उसी पे कंटिन्यू कर सकते थे, कोई बात नहीं है। अगर हम ज़ीरो वेक्टर जो है उस पर डैश लगा दें, ज़ीरो ट्रांसफॉर्मेशन बोलेंगे इसे, ठीक है। ज़ीरो ट्रांसफॉर्मेशन आपको पता है, ज़ीरो ट्रांसफॉर्मेशन जो भी होता है, जो पहले सीखा है, वो हमेशा हर एक वैल्यू को ज़ीरो पे ही मैच कर देता है, ठीक है।
इसी को हम लोग कर्नल में भी रखते हैं, ठीक है। वही चीज़ है, बस नाम थोड़े थोड़े अलग अलग जगह पे अलग अलग रख दिए जाते हैं। जैसे सूरज का पर्यायवाची, प्रभाकर, दिवाकर, है ना, बहुत सारे हैं, रवि, तो अलग अलग जगहों पे उसके अलग अलग नाम रखे जाते हैं। वैसे यहाँ पे भी ज़ीरो अगर अपना ज़ीरो ट्रांसफॉर्मेशन है तो वो क्या करेगा, ज़ीरो में मैच करेगा, तो बड़ी सिंपल सी बात है। आप यहाँ पे समझ सकते हैं वेयर ज़ीरो डैश जो है वो ज़ीरो लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन है, ठीक है। इसके बाद इसका नेक्स्ट जो पॉइंट है, ये इसका ए पॉइंट मान लेते हैं। दूसरा क्या है, आइडेंटिटी मैप क्या करता है, आइडेंटिटी तो आइडेंटिटी पे ही मैप होगा, सिंपल सी बात है। Where I denote the identity operator, ठीक है, this is what identity operator. Operator use क्यों कर रहे हैं यहाँ पे, ट्रांसफॉर्मेशन क्यों नहीं लिख रहे हैं, क्योंकि ऑपरेटर क्या करता है, सेम चीज़ को सेम में सेम, जैसे याद होगा आपको, एफ टी को लीनियर ऑपरेटर तब बोलते थे जब दोनों वेक्टर स्पेस डोमेन और कोडोमेन सेम हो, तो ऑपरेटर वर्ड वहीं पे आता है। और सेम यहाँ पे कैसे आ गया, क्योंकि आपको पता है आइडेंटिटी की मैपिंग सेम से सेम की होती है, इसलिए यहाँ पे ऑपरेटर वर्ड आ गया। वैसे कोई बहुत ज़्यादा यहाँ पे दिक्कत नहीं है, इस वर्ड को अगर हम ट्रांसफॉर्मेशन भी लिख देते तो को, कोई बहुत ज़्यादा अंतर नहीं, लेकिन आपको बताना था, इंपॉर्टेंट था, इसलिए बता दिया गया। तीसरा क्या है, अगर मान लेते हैं हम किसी ट्रांसफॉर्मेशन का इन्वर्स है, अगर इन्वर्स एग्जिस्ट करता है, उसके बाद हम उसका ट्रांसपोज लगाएं, तो ये चीज़ तो मैट्रिक्स में भी होता था। तो आप चाहें तो ट्रांसपोजिशन को पहले अंदर कर ले, उसके बाद इन्वर्स लगाएं, दोनों ही सही है। लेकिन ये तब एक ये बात तभी सही है अगर मैं सिर्फ इतना सा लिख दूँ तो ये बात गलत है, हमेशा के लिए तो सही नहीं हो सकती। लेकिन अगर मैं इसके साथ इफ़ एक कंडीशन दे दूँ कि टी इन्व टी इज़ इन्वर्टिबल, अगर टी इन्वर्टिबल है तभी ये बात हम कह सकते हैं, या फिर आप बोलें टी इनवर्स एग्जिस्ट, ठीक है। एक डी पॉइंट और है इसी में, क्या है, अगर आप मान लेते हैं ये ट्रांसपोज है, ठीक है, ए के साथ किसी लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन का होल ट्रांसपोज है, तो आपका ए बाहर आ सकता है, और सिर्फ क्योंकि ए पर फ़र्क नहीं पड़ेगा और टी पे आपका डैश लग जाएगा, ठीक है। For for all A belongs to आपका फील्ड में आपने कांस्टेंट स्केलर उठा करके लिख दिया, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, चलिए नेक्स्ट पॉइंट हम लोग पढ़ते हैं Annihilator. क्या होता है, बड़ा ही मैचिंग पॉइंट है, बिल्कुल पुराने से मैच करते हैं उसको। Annihilator, हिलेटर्स, ओके, क्या है भाई Annihilator? Annihilator का वैसे हिंदी शाब्दिक मीनिंग, शाब्दिक अर्थ जो होता है, बहुत ही अच्छी हिंदी बोल लेता हूँ मैं, शाब्दिक अर्थ ये होता है जो किसी भी चीज़ को तबाह कर दे। एनिहिलेट मतलब नेस्तनाबूद कर दे, यू नो, मतलब तबाह कर दे, पूरा रुइन कर दे, ठीक है। तो रुइन करने का मतलब यहाँ पे ऐसा नहीं है कि पेपर में आ गए तो फाड़ फूड़ के चले आए, तबाह करके बिल्कुल आग उग लगा के चले आए, ऐसा नहीं है। Annihilator का यहाँ पे मीनिंग होगा कि ऐसे सारे फंक्शंस जो x पे अप्लाई होने के बाद उसको ज़ीरो में मैच कर देते हैं। तो अब मेरी बात ध्यान से सुनिएगा बहुत ज़्यादा। अगर मान लेते हैं कि S, let S is a subset of V over F, ठीक है, नॉट नेसेसरी है, इसमें ज़रूरी नहीं है, नेसेसरी ऐसी नहीं, नेसेसिटी ऐसी नहीं है कि वो सब स्पेस हो, ऐसा ज़रूरी नहीं है, ठीक है। देन, देन एफ जो है, अगर उसके हमने मान लिया लीनियर फंक्शनल के सेट वी डैश में से, डुअल, डुअल बेसिस में से एक हमने फंक्शन उठाया, लीनियर फंक्शनल उठाया, है ना, लीनियर फंक्शनल में उठाया, है ना, तब ये जो हमारा एफ डैश जो एफ आ रहा है, देन, देन मुझे एक चीज़ और लिखनी थी इसमें, देन सेट ऑफ एफ, वो सारे एफ का सेट जो वी डैश में है यानी डुअल बेसिस में है, है ना, इज कॉल्ड Annihilator. अगर हम इसका सेट बनाएं Annihilator, ठीक है, बड़ा ही बहुत बड़ा नाम है, अब एनी लिख देंगे, ठीक है, याद रखिएगा। F belongs to V dash is called annihilator, ठीक है, तब इसे Annihilator बोला जाएगा, है ना, Annihilator ऑफ एस, एस का Annihilator इफ अगर f of x is equal to zero हो जाए for every x belongs to S, अगर एस के सारे एलिमेंट आप उठाएं और उसमें ये लीनियर फंक्शनल अप्लाई करें और ऐसा अप्लाई एप्लीकेशन के बाद आपको अगर ज़ीरो मिल जाए तो ये क्या होता है, Annihilator होता है। तो ये बात तो समझ में आ गई। हम इसे कैसे लिखते हैं, हम इसे लिखते हैं कुछ इस तरीके से, Annihilator एस के ऊपर एक छोटा सा जीरो बना देते हैं और ये उन फंक्शंस का सेट है जो एक्स के एलिमेंट पे लगाने के बाद जीरो में भेज देता है for all x belongs to S and f belongs to V dash. अच्छा, एक बड़ी अच्छी सी बात बताएं आपको, ये आप इसे रिलेट कर सकते हैं कैसे, ज़रा ध्यान सुनिएगा। अगर आप ट्रांस, जो लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन है यू से वी में, वी में है थोड़ी देर के लिए, तो <coughs> अगर आप कर्नल ऑफ टी निकालते थे तो वो भी यही होता था, वो सारे एलिमेंट्स इसके, है ना, इसके वो सारे एलिमेंट जो जीरो से जाकर के मैच हो जाते तो वो सारे हम उठा लेते थे, एक्स बिलोंग्स टू यू होता था। अब मेरी बात ध्यान से सुनिएगा, यही चीज़ यहाँ पे भी है, ठीक है। अब आपने क्या किया, आपने भाई अब तो वी डैश लेंगे ना हम, वी डैश के कैसे एलिमेंट उठाते हैं, एलिमेंट नहीं होते उससे फंक्शनल होते हैं, तो यहाँ पे अब एफ आ जाएगा सी जे पे, है ना। ये एक्स वो होता है जिसके लिए एफ एक्स जीरो हो, यहाँ पे, यहाँ की बात कर रहा हूँ, है ना। कहना क्या चाहता हूँ, ये वो एक्स होते हैं जिनके लिए, एक सेकेंड, ये वो एक्स होते हैं जिनके लिए एफ एक्स क्या हो, जीरो हो, है ना, लेकिन एक्स चाहिए होते हैं। अब यहाँ पे क्या है, यहाँ पे भी एफ एक्स ही जीरो है, लेकिन ये यहाँ पे फंक्शंस का सेट है। क्यों? क्योंकि अब हम उठा रहे हैं वी डैश से। तो याद करने का तरीका ये, ये मेरे ख्याल से समझ में आ रहा होगा आपको। एक तरीके से ये क्या निकालना चाहता है, Annihilator बोलने से अच्छा आप इसे कर्नल भी बोल सकते हो। कर्नल ऑफ टी बोलते थे, यहाँ पे कर्नल ऑफ क्या हो जाएगा, kernel of this, kernel of V dash, V dash का कर्नल है ये एक तरीके से। Annihilator एक नया नाम तो देना पड़ेगा ना भाई, दे सकते हैं, ठीक है। Annihilator का मतलब क्या होता है, जो तबाह कर दे, ख़त्म कर दे, ठीक। आ रही बात समझ में, याद रखिएगा इसको। आगे बढ़ते हैं, इस पे बेस्ड कुछ स्टेटमेंट्स हैं इंपॉर्टेंट, उन्हें देखते हैं। देखिए, पहला जो बहुत ही महत्वपूर्ण एक कथन है वो क्या है, अगर मान लेते हैं इफ एस, जो हम सबसेट मान रहे थे, बी अ सब स्पेस, अगर ये सब स्पेस है बच्चों, देन, देन जो Annihilator ऑफ एस बनेगा इज सब स्पेस, तो ये भी हो जाएगा सब स्पेस किसका, ऑफ वी डैश। एक सेकेंड, नहीं तो आप लोग कहोगे सर दिखा नहीं। Then S dash, S not is subspace of V dash, ठीक है, क्योंकि Annihilator उसी से निकलता है, याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। ओके, इसके बाद बड़ी अच्छी बात, अगर मान लेते हैं इफ डायमेंशन ऑफ वी है ना, मान लेते हैं थोड़ी देर के लिए फाइनाइट डायमेंशनल है, ठीक है, अ, या ऐसे लिख लो, if V is finite dimensional, अगर फाइनाइट डायमेंशनल है वी, तो एक बड़ा ही इंपॉर्टेंट रिलेशन आता है यहाँ पे, and W be a subspace, ठीक है, मान लेते हैं इसका एक सब स्पेस है, तो एक बड़ा ही महत्वपूर्ण रिजल्ट निकल के आता है बच्चों। रिजल्ट क्या है? रिजल्ट मैं ग्रीन पेन से लिखूंगा। व्हाट की डायमेंशन ऑफ डब्लू, जो आपने सब स्पेस की डायमेंशन निकाल ली, और डायमेंशन ऑफ डब्लू, तो अगर डायमेंशन ऑफ डब्लू निकाल लें और इसी का Annihilator की डायमेंशन निकाल लें, तो वो उन दोनों का सम क्या होता है? डायमेंशन ऑफ वी, वी के बराबर होता है। ठीक है भाई, डब्लू सब स्पेस भी उसी का ही तो है, तो दो, दोनों का सम जो होता है वो इसके इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है, ये हमारे MCQ में काम आएगा, कैलकुलेशन में ऐसे क्वेश्चन बहुत बनते हैं। ठीक है, चलिए थर्ड पॉइंट देखते हैं। अब देखिए बड़ा ही मजबूत रिलेशन है, बहुत ही मजबूत। क्या है समझो ज़रा। अगर एक हमने लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन ले लिया है, T is from U to V, ठीक है, यू से वी में है अगर, देन देखिए बड़ा ही <coughs> मजबूत रिलेशन है, ध्यान से ध्यान रखिएगा। अगर आपसे कहा जाए आपने रेंज स्पेस बना लिया, रेंज स्पेस बन गया, रेंज स्पेस तो सब स्पेस होता ही है किसका, कोडोमेन का, मतलब इसका, है ना, ठीक है, सब स्पेस होता है। तो अब इस रेंज स्पेस का Vector space तो खुद तो होता ही है ना ये, हाँ, रेंज स्पेस भी खुद में एक Vector space होता है, नल स्पेस भी खुद में एक Vector space होता है, whether these are the sub spaces of respective sets, है ना। अगर इसका हम Annihilator बनाएं रेंज स्पेस का, तो आपने क्या किया, टी डैश पहले निकाल लिया, टी का ट्रांसपोज निकाल लिया। आपको पता है टी का ट्रांसपोज किससे किस में बिलोंग करता है, यू डैश से वी डैश में, है ना। देन देयर एग्जिस्ट, यहाँ पे लिख दे रहा हूँ, टी डैश जो होगा वो यू डैश से वी डैश में जाएगा, ठीक। अब यू डैश से वी डैश में जाएगा तो ये जो आपने रेंज स्पेस का Annihilator बनाया, तो टी डैश का नल स्पेस अगर आपने बना लिया तो ये दोनों बराबर होते हैं, ठीक है। एक चीज़ तो ये बराबर होती है, दूसरी बात क्या बराबर होती है, दूसरी भी एक और भी बात है वो भी सुन लीजिए। क्या है, अगर हम कहें कि रैंक, रैंक ऑफ टी, यानी जो हमारी टी निकलेगी, लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन की रैंक निकलेगी, वो जो होगी रैंक ऑफ टी डैश दोनों बराबर होंगी, ठीक है। रैंक ऑफ टी और रैंक ऑफ टी डैश दोनों बराबर होंगी। आ रही बात समझ में? अब ये ऐसा क्यों होता है, क्योंकि वन वन ऑन टू होता है ना। वन वन के केस में आप कोई भी टी करो, टी का टी ट्रांसपोज कर दो, रो कॉलम में बदल जाता है। बच्चों आपको याद होगा मैट्रिक्स में पढ़ाया गया है, चाहे आप रो को कॉलम में बदल दीजिए, ट्रांसपोज कर दीजिए, रैंक दोनों का सेम रहेगा, ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं है। चलिए और देखते हैं। अब देख लेते हैं दो, अगर हम लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन ले लेते हैं, टी वन और टी टू दोनों कहाँ से हैं, यू से वी में है लेट से, ठीक है। तो यहाँ से कुछ इंपॉर्टेंट रिलेशन और भी मिलते हैं। देखिए सारे रिलेशन बच्चों याद रखना है आपको, ठीक है, इसीलिए प्रैक्टिस दिमाग में इसको ज़रूर रखिएगा, ठीक है। नोट्स ज़रूर बनाइएगा, इसका pdf आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाता है, ठीक है।
अगर टी वन और टी टू की दोनों की कंबाइंड हमें रैंक चाहिए, so this will be less than और इक्वल टू अलग अलग से। क्यों ऐसा क्यों? क्योंकि भैया बताएं आपको, जब दोनों साथ में होते हैं तो हो सकता है पहले वाले का कुछ टर्म दूसरे वाले को कैंसिल कर दे, हो सकता है। और अलग अलग तो भैया आप रैंक ऐड करके लिखोगे तो वो हो सकता है दोनों बराबर आ जाए और या तो राइट वाला बड़ा आएगा हमेशा, ठीक है। बी वाला पॉइंट क्या है, अगर दोनों के मल्टीप्लिकेशन की रैंक निकालनी है, ये टी टू है, sorry T one T two करके ज़्यादा फेमस है, टी और एस करके ज़्यादा फेमस नहीं है, that's why I had put here T one and T two, ठीक है। T one and T two के मल्टीप्लिकेशन की रैंक निकालनी है तो हमेशा मिनिमम करके ली जाती है कि दोनों के, जैसे मान लो हमने दोनों की अलग अलग रैंक निकाल ली, ठीक है, टी वन और टी टू की, और आपसे कहा कि ज़रा मल्टीप्लिकेशन की रैंक निकालो, तो मल्टीप्लिकेशन की रैंक जो होगी वो हमेशा उसके मिनिमम से कम या बराबर आएगी। क्लियर है बात? ठीक है। थर्ड पॉइंट क्या है? थर्ड पॉइंट है अगर if T two is invertible, अगर टी टू जो है वो अगर इन्वर्टिबल हो गया, ठीक है, देन एक अच्छा सा रिलेशन आता है कि दोनों के मल्टीप्लिकेशन की रैंक इज इक्वल टू, फिर वही लिख दिया मैंने, ठीक है, टी वन के दोनों के मल्टीप्लिकेशन की रैंक इज इक्वल टू, हम इसकी प्लेस भी चेंज कर सकते हैं, सेम आएगा, और is equal to T one के रैंक के बराबर, क्योंकि ये टी टू इन्वर्टिबल है, ठीक है, इन्वर्टिबल है तो उसका कोई फ़र्क उस पर नहीं पड़ेगा। आ रही बात समझ में? So this is the final, this was the last point of this chapter. So linear functional is right now bind up as a point of view of you know concepts. Concept के पॉइंट ऑफ व्यू से पूरी तरीके से ख़त्म हो चुका है। एंड आपको मैं फिर से बता दूं, वीडियो का ये चैप्टर का एंड हो चुका है। कल चैप्टर नंबर फोर स्टार्ट करेंगे और कल आपको MCQ का एक MCQ का एक MCQ जो कोर्स है उसका एक डेमो वीडियो मिलेगा, ठीक है, डेमो वीडियो आप ले लीजिएगा, Linear Algebra का मिलने वाला है, ठीक। उसमें भी लगभग अच्छे खासे मतलब ऑलमोस्ट थर्टी क्वेश्चन मैं सॉल्व कराऊंगा chapter number I think one के, ठीक है, चैप्टर नंबर वन और टू इन्वॉल्व हो सकता है उसमें, वन एंड टू, ठीक है। That will be your demo video, after seeing which you can decide whether you are going to purchase or not the so called you know, uh, MCQ course of two hundred rupees. Starting members को इतने का ही मिलेगा, ठीक है। और उसके साथ ही आपको पसंद आए तो अच्छी बात है, वैसे पसंद आना चाहिए क्योंकि आप लोग काफ़ी लोग पहले के भी हो, आप लोगों ने पहले उसका मज़ा लिया है, ठीक है। और इस बार तो मेन उसी पे ही डिपेंडेंट है, तो एम सी क्यूज़ भी काफ़ी ज़्यादा मिलेंगे, काफ़ी ज़्यादा, तो आप ये अपने फ्रेंड्स में शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। और बाकी लिंक मैं बताऊंगा कि कहाँ पे आपको परचेज़ करना है and how you will get benefited with those videos, ठीक है। सो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में आपके अपने प्यारे से चैनल MathVath पर। Thank you.